हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम पंकज, आप देख रहे हैं PANKAJEDUTECH। दोस्तों आज की इस वीडियो में बताऊंगा कुछ नई वैकेंसीज के बारे में, जो कि 5 जनवरी को ही ये नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया है और ये ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है। तो दोस्तों अगर आप, आप लोगों ने अभी तक पता नहीं किया होगा तो आप जो है यहाँ से आप वीडियो देखकर बिल्कुल समझ सकते हो और मैं बिल्कुल डिटेल बताऊंगा इस वीडियो में वैकेंसी के बारे में, बिल्कुल शुरू से लेकर जीरो से लेकर लास्ट तक ये वैकेंसी क्या है, कितनी वैकेंसी है, क्या क्वालिफिकेशन है और इसमें कितनी फ़ी लग रही है। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं, जिससे कि आने वाले इन फ्यूचर दिनों में मैं भर्ती से संबंधित और भी बहुत सारे न्यूज़ जैसे कि यूपीपीसीएल के एग्ज़ाम नोटिफिकेशन सेंटर के बारे में मैं सब कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पे इस चैनल पे मैं शेयर करता रहूँगा। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो ज़रूर आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो मैं बात करता हूँ कि vacancy Uttar Pradesh power corporation limited से ये वैकेंसी आई है और दोस्तों ये एडवर्टीजमेंट नंबर है zero eight B S A, zero eight B S A two zero two zero A E civil. ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एडवर्टीजमेंट नंबर है। इसका दोस्तों online application are invited from eligible Indian national और डायरेक्ट रिक्रूटमेंट। तो ये यूपीपीसीएल की वैकेंसी है और यहाँ से ये डायरेक्ट रिक्रूटमेंट कर रहा है। Detail of the vacancy category wise आप देख सकते हैं यहाँ पर पोस्ट क्रेड लिखा हुआ है, पोस्ट नेम, और यहाँ पे ब्रांच लिखा हुआ है सिविल असिस्टेंट इंजीनियर ट्रेनिंग। ठीक है दोस्तों, पोस्ट, पोस्ट का नेम है असिस्टेंट इंजीनियर ट्रेनिंग और दोस्तों ये इंजीनियरिंग कैटेगरी का है और ये ब्रांच इसमें mechanical, sorry mechanical civil, mechanical नहीं है, इलेक्ट्रिकल नहीं है, सिर्फ यहाँ पे आपको सिविल मिलेगा। ठीक है, अगर आपने इंजीनियरिंग किया हुआ है सिविल मैकेनिकल सिविल से तो आप यहाँ से इस वैकेंसी को अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे वैकेंसी कितनी कितनी यहाँ पे कैटेगराइज किया गया है। अनरिजर्व के लिए यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं टोटल 5 पोस्ट हैं। ई डब्ल्यू एस के लिए दोस्तों यहाँ पे 1 पोस्ट है, ओ बी सी के लिए 3 पोस्ट हैं और एस सी के लिए 2 पोस्ट हैं और एस टी के लिए नहीं है। और दोस्तों यहाँ पे एक ख़ास बात है कि आप यहाँ पे सिर्फ ये वैकेंसी उनके लिए है जो यूपी के रेसिडेंट्स हैं, मतलब यूपी के जो निवासी हैं। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे है नीचे लिखा हुआ पे स्केल आप देख सकते हैं। पे स्केल आप देख सकते हैं यहाँ पे as per seventh pay commission pay matrix level ten R S fifty nine thousand five hundred dearness and other allowance admissible as per rule of U P P C L. ठीक है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे उनसठ हज़ार पाँच सौ रुपये ये ग्रेड पे इसका है और ये इसके अलावा जो है यहाँ पे अलाउंस वगैरह इसमें जोड़ा नहीं गया है, तो आप समझ सकते हैं। फिर बहुत अच्छी पोस्ट है और बीटेक कैटेगरी का है, तो आप समझ सकते हैं कि ये जो है काफ़ी मतलब अच्छी पोस्ट है ये। एसेंशियल क्वालिफिकेशन दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे फॉर असिस्टेंट इंजीनियर सिविल के लिए क्वालिफिकेशन की बात करें दोस्तों यहाँ पे सकते हैं candidate should have sufficient knowledge of Hindi written in Devanagari script.
दोस्तों आपको यहाँ पे देवनागरी लिपि जो है आपको आनी चाहिए लिखने। A degree in civil engineering from university और institute establish in law of the Uttar Pradesh और from any other institution recognise by state government और ए डिग्री और diploma recognised as equivalent there are by the state government. ठीक है, अगर आपने डिप्लोमा भी किया है तब भी जो है आप एलिजिबल हैं यहाँ पर। दोस्तों यहाँ पर बोल रहा है कि section A section A and B the associate membership of the institute of engineers, be associate member of the institute of civil engineer. ठीक है दोस्तों, यहाँ पे बात करें एज की, एज की बात करते हैं दोस्तों आप देख सकते हैं एज यहाँ पे मिनिमम एज 21 ईयर है एंड मैक्सिमम एज जो है 40 ईयर है। ठीक है, एज ऑन 1/1/2020 तक जो है आपकी एज 40 ईयर से अधिक नहीं होनी चाहिए और मिनिमम एज आपकी 21 ईयर ही होनी चाहिए। अगर आपकी एज अधिक होती है दोस्तों, यहाँ पर देखिए आपको रिलैक्सेशन मिलता है इन अपर एज लिमिट। ठीक है, अगर आपने अप्रेंटिसशिप किया हुआ है, ट्रेनिंग अंदर apprenticeship act 1961, actual period of the apprenticeship subject to maximum 12 month. ठीक है, तो आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, रिलैक्सेशन मिलेगा। और ओबीसी में अगर आप बिलोंग करते हैं या फिर एससी एसटी से बिलोंग करते हैं, उत्तर प्रदेश के डोमिसिल हैं, तो आपको यहाँ पे 5 ईयर का मिलता है रिलैक्सेशन। ठीक है, और रिजर्वेशन की बात करें दोस्तों तो रिजर्वेशन में reservation will be provided to candidate of Uttar Pradesh domicile only. जो बंदा, जो व्यक्ति उत्तर प्रदेश का निवासी है उसको ही रिजर्वेशन यहाँ पे बेनिफिट मिलेगा और बाकियों को नहीं मिलेगा। Candidate of the state union territory other than the other Uttar Pradesh, other than Uttar Pradesh should apply an unreserved category candidate as per the calculation based on the Jio. दोस्तों ये यहाँ पे जो यूपी का निवासी है उसको ही रिजर्वेशन मिलेगा, जो यूपी से यूपी का निवासी नहीं है उसको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा। और दोस्तों यहाँ पे लिखा है no objection certificate NOC candidate who are working with any state या गवर्नमेंट या सेंट्रल गवर्नमेंट सेमी गवर्नमेंट। ठीक है, कोई व्यक्ति ऐसा जो कहीं पे जॉब कर रहा है गवर्नमेंट सेक्टर में तो उनको क्या देना पड़ेगा, एनओसी देना पड़ेगा। ठीक है, प्रेजेंट एम्प्लॉयर के मैं कहीं पे जॉब कर रहा हूँ और फिर भी मैंने इसको अप्लाई किया है और ज्वाइन करने वाला हूँ या फिर एग्ज़ाम देने वाला हूँ, इसका एनओसी देना पड़ेगा। क्योंकि होता क्या है कि वहाँ से लोग जॉब कर ही रहे होते हैं, इधर भी क्वालिफाइड हो जाते हैं, इधर एक भर्ती एक पोस्ट ख़राब हो जाती है, वो यहाँ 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 आकर ज्वाइन करते नहीं हैं। नेक्स्ट दोस्तों examination centre and selection process जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Selection process will be based on the computer based test. दोस्तों आपको ये कंप्यूटर बैठ के ऑब्जेक्टिव टेस्ट देना होगा। इसके बाद आपका पी, पी आई होगा, पर्सनल इंटरव्यू होगा। आ, दोस्तों C B T will be held on major city of the Uttar Pradesh. और इसके सेंटर कहाँ कहाँ पे होंगे आप यहाँ पे बिल्कुल ध्यान से देख लीजिए। दोस्तों सेंटर यहाँ इसके होने वाले हैं तो दोस्तों सेंटर यहाँ पे इलाहाबाद है, यहाँ पे वाराणसी है, आगरा है, कानपुर है, बरेली है, ठीक है, और यहाँ पे गाज़ियाबाद है, मेरठ है, नोएडा सिटी है। तो इस तरह से आप अपने सुविधा से देख लेना कि आपके हिसाब से ये डिस्टेंस ज़्यादा है या फिर कम है। आ, और यहाँ पे लिखा हुआ है कि for major candidate approximately 75 question shall be from the bachelor of the engineering level, ठीक है, bachelor of the engineering level मतलब ये ग्रेजुएट लेवल से भी मतलब 75 क्वेश्चन पूछे जाएंगे and 10% question of general knowledge. Ten percent जो क्वेश्चन होंगे जनरल नॉलेज के होंगे, जीके होंगे, करंट अफेयर होंगे और टेन टेन परसेंट क्वेश्चन होंगे रीजनिंग के, ठीक है, रीजनिंग के क्वेश्चन होंगे, जनरल नॉलेज क्वेश्चन होंगे और पाँच परसेंट होंगे जनरल हिंदी, हिंदी भी आएगा। Each question will carry one marks, सभी क्वेश्चन जो है एक मार्क्स के होंगे और एक गलती क्वेश्चन करेंगे आप तो उस पर one one zero point two five percent जो है मार्क्स कट करेगा, वन फोर्थ, ठीक है, वन फोर्थ मार्क्स यहाँ पे डिडक्ट किया जाएगा अगर आपने कोई गलती किया है तो। और यहाँ दोस्तों हाईलाइटेड है कि if the number of the candidate are more and the exam is conducted in more than one shift या डेज, अगर यहाँ पे लड़के ज़्यादा हैं या फिर आ, एक या दो शिफ्ट एक या दो शिफ्ट ज़्यादा यहाँ पे एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा रहा है तो normalisation formula given in annexure. तो यहाँ पे क्या होगा कि नॉर्मलाइजेशन का फार्मूला भी, जैसे कि कभी कभी होता क्या है कि दो तीन शिफ्ट में, चार शिफ्ट में कभी कभी पेपर टफ आ गया, कभी पेपर ईजी आ गया, तो इसको क्या करना पड़ता है, नॉर्मलाइज किया जाता है जिससे कि बैलेंस कर सकें। Candidate who obtain the less than thirty marks of in CBT will not be eligible. तो दोस्तों आपको इसको पास करने के लिए आपको थर्टी परसेंट से एबो आपको मार्क्स लाने होंगे, तभी आप यहाँ पे UPPCL आप क्वालिफाइड कर पाओगे, अदरवाइज आप क्वालिफाइड नहीं कर पाओगे। तो दोस्तों से दोस्तों इस तरह से ये वैकेंसीज है। अब आप देख सकते हैं नीचे, अब नीचे चलते हैं। नीचे आप दोस्तों यहाँ का सिलेबस फॉर वेरियस डिसिप्लिन, ठीक है, सिलेबस देखते हैं, सिलेबस क्या क्या यहाँ पे दिया हुआ है। दोस्तों यहाँ पे दिया the syllabus of the civil engineering will be same as the that of GATE of twenty two. आपको यहाँ पे गेट के जो सिलेबस होता है ना, सेम वैसे ही यहाँ पे उसकी आपको जो है इसका सिलेबस है। The selection candidate must have the undergo a training program for a period as decided by the UPPCL. On successful completion of the training the candidate shall be considered for absorption absorption as per existing rule of the UPPCL. ठीक है, आपको ट्रेनिंग जो है ना UPPCL के रूल के हिसाब से जो आपकी ट्रेनिंग होगी अगर आपने क्वालिफाइड किया तो। ट्रांसपेरेंसी यहाँ पे दोस्तों बिल्कुल the electrical service commission shall arrange the display of the answer key for for three days on the official website. जैसे आप एग्ज़ाम देंगे, एग्ज़ाम देने के तीन दिन बाद इसकी ऑफिशियल जो है आंसर की इसके वेबसाइट पे अपलोड कर दी जाएगी। वहाँ से आप बिल्कुल आप देख सकते हैं कि कैसे कैसे कितने, किस तरह के क्वेश्चन आए थे, इसके आंसर क्या हुआ। दोस्तों अब बात करते हैं एप्लीकेशन कम प्रोसेसिंग फ़ी, पैसे कितने लगते हैं इसमें अप्लाई करने में। दोस्तों schedule caste domicile of S C, S C category या फिर एस टी कैटेगरी है दोस्तों, उसको आपको सेवन हंड्रेड रुपये देने होंगे इस फॉर्म को भरने के लिए, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं अनरिजर्व कैटेगरी के लिए या फिर non creamy layer E W S के लिए या फिर ओ बी सी के लिए। दोस्तों आपको यहाँ पे एक हज़ार रुपये देने होंगे, या फिर कैंडिडेट ऑफ the state या यूनियन टेरिटरी आप हैं तो उत्तर प्रदेश या फिर तो दोस्तों आपके लिए यहाँ पे यहाँ पे एक हज़ार रुपये देने होंगे, ठीक है। तो इस तरह से है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे कैरेक्टर दिया हुआ है, candidate will have to provide character certificate. आपको यहाँ पे चरित्र प्रमाण पत्र देना होगा बना कर बनवा करके। और marital status, a male candidate who has more than one wife living, आपके पास जो है मोर देन वन वाइफ नहीं होनी चाहिए, आपको जो है ये यहाँ पे इस पर रिक्वायरमेंट है। फिजिकल फिटनेस दोस्तों, no person shall be appointed to the service unless he in good mental, आपका जो है दिमाग सही होना चाहिए सब कुछ, तभी तो आप इंजीनियर बनोगे। तो इस तरह से यहाँ पे है। आप इसको अप्लाई कैसे कर सकते हैं, W W W dot U P P C L dot O R G पे आप जा कर के इसको अप्लाई कर सकते हैं, और डायरेक्टली बहुत सारे वेबसाइट हैं वहाँ पे जा कर के आप यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों आपको यहाँ पे सबमिशन ऑफ the documents, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने होंगे, जैसे कि ओबीसी के लिए और एस सी एस टी के लिए आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट डाउनलोड सॉरी सबमिट करना होता है, बनवाना होता है। डिस्क्लेमर दोस्तों ये था आपका जो है नोटिफिकेशन और इम्पोर्टेंट डेट यहाँ पे है online submission of the application form. दोस्तों ये five one two thousand twenty one से स्टार्ट हुआ है और ये ट्वेंटी सेवन जनवरी दो हज़ार इक्कीस टू थाउजेंड ट्वेंटी वन तक चलेगा। और यहाँ पे submission of the applicant application cum processing fee, net banking या क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड, तो दोस्तों पाँच से लेकर सत्ताईस के बीच में आप जो है इसको अप्लाई कर सकते हैं। Submission of the application cum process fee through S B I challan, आप इसको ऑफलाइन चलान के थ्रू, मतलब कहने का मतलब है आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं S B I A T M से, डेबिट कार्ड से, ठीक है, या फिर आप ऑफलाइन एस बी I से कर सकते हैं, एस बी I चालान से कर सकते हैं, ठीक है। Tentative date of the computer based, दोस्तों एग्ज़ाम की बात करें तो last week of the February, February के लास्ट वीक में एग्ज़ाम होने वाले हैं इसके, तो आप इसकी तैयारी भरपूर जोर से कर दो और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। तो ये था आज का नोटिफिकेशन, I think इतना ही है, ठीक है दोस्तों। नॉर्मलाइजेशन मेथड, और हाँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेथड है यहाँ पर, normalisation score for the each candidate. अगर आप मान लो फॉर्म आपने जो है कई शिफ्टों में एग्ज़ाम दिया है, तो वहाँ पर मान लीजिए किसी कहीं किसी किसी के पेपर इजी आ गए, किसी किसी शिफ्ट में पेपर टफ आ गए, तो उसको नॉर्मलाइज किया जाता है, मतलब बैलेंस किया जाता है, औसत किया जाता है।
तो दोस्तों उसके लिए एक फार्मूला दिया हुआ है यहाँ पर। Below is the formula that is use in the calculation of the normalization score of the multi session paper. ठीक है, वही हमने बताया। तो यहाँ पे जो फार्मूला है एक्स एन बराबर S two by S one multiplied by X minus X A B plus Y A B. दोस्तों देख सकते हैं ये नॉर्मलाइजेशन का फार्मूला है और ये सभी का मतलब यहाँ पे समझा दिया गया है। I think दोस्तों आपको बात समझ में आ गई होगी। और इस तरह से आप बेस्ट ऑफ लक आपको, आप फॉर्म फिल कीजिए, इसके बाद तैयारी कीजिए। ठीक है, ठीक है दोस्तों, I think दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो अगेन मैं आपको रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में। नमस्कार।